हेलो स्टूडेंट्स, Devendra Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 9वीं का हिंदी विषय का ardhvaarshik pariksha पेपर लेकर आया हूं। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए और जो भी मैं क्वेश्चन आपको इस वीडियो में बता रहा हूं वो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। ये पूरा ardhvaarshik pariksha 2021 से 22 का मॉडल पेपर है, तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए। कक्षा 9वीं वाले हिंदी विषय का पेपर है, ठीक है। तो इसमें जो भी मैं क्वेश्चन बताऊंगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिए और सबको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, क्योंकि आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा में यही पेपर आने वाले हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। तो देखिए, जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो सही विकल्प चुनकर लिखिए, जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसमें से पहला जो हमारा प्रश्न है, जानवरों में सबसे बुद्धिहीन समझा जाने वाला प्राणी है। तो ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको कोई एक सही टिक करना है। आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आंसर आपको खुद से करना है, ठीक है। इसके बाद दूसरा देख लीजिए, ऋषि मुनियों के गुण किस, किस, किस में पहुंच गए? ऋषि मुनियों के गुण किस में पहुंच गए, ठीक है। चार आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आपको आंसर बताना है। इसके बाद तीसरा प्रश्न देख लीजिए, रेणु के रेणु के पैदल आने पर पिता, अब देखिए रेणु के पैदल आने पर पिता, ऑप्शन दिए हुए हैं, आंसर आपको देना है। चौथा देखिए, मुँह की खाना का अर्थ है। इसके बाद पांचवा देख लीजिए, पांचवा दिया हुआ है सवैया छंद कौन सा है, ये ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है सवैया छंद कौन सा है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, ये हमारा दूसरा प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला है मदरसा शब्द खाली स्थान है, हिंदी या अरबी, ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, बताना है आपको। दूसरा देख लीजिए, तीन वर्णों के समूह को खाली स्थान कहते हैं, ये ऑप्शन दिए हुए हैं, आंसर आपको खुद को बताना है। इसी प्रकार से तीसरा, चौथा, पांचवा, इन सबको आपको खुद से ही करना है, ठीक है। क्योंकि मैं आंसर इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि ये एक पेपर है, मॉडल पेपर, आंसर आपको खुद से करना है, ठीक है ना। मैं आंसर बता दूंगा तो आपकी पढ़ाई का कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो आप इसको सिर्फ देखते जाइए या फिर स्क्रीनशॉट लेते जाइए या फिर आप इसको नोट करते जाइए वीडियो को पोज करके, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। तो ये दूसरा प्रश्न हो गया आपका। इसके बाद तीसरा जो हमारा प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी के सभी आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछे ही जाएंगे। साथ में इनमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपकी वार्षिक परीक्षा में आते रहते हैं, है ना। जो बेसिकली हैं क्वेश्चन आंसर हैं वो आते ही हैं, तो आप इनको सभी को अच्छे से तैयार कर लेना क्योंकि आपकी वार्षिक परीक्षा में भी पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। तीसरा प्रश्न जो हमारा है वो है सत्य सत्य बताइए। तो इनमें हमें तीसरे प्रश्न में सत्य सत्य बताना है। पहला है दोनों बैल एक महीने तक कंजी होश में बंधे रहे, इसको आप बताना सत्य है असत्य। इसी प्रकार से दूसरे को दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये पांचों दिए गए, इनमें से बताना है कौन सत्य है कौन सा असत्य है, ठीक है। इसके बाद चौथा प्रश्न जो हमारा है वो है सही जोड़ियाँ बनाइए। सही जोड़ियाँ बनाना है इसमें, तो दो दिए गए हैं खंड आ और खंड बा, तो दोनों को आपको पहले खंड की जो आपके दिए गए हैं पांच इसके दूसरे खंड से बना, बनानी है जोड़ी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए, पांचवा जो हमारा प्रश्न है, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देना है। तो इसमें हमें क्या करना है, पहला जो हमारा क्वेश्चन है मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देना है। दूसरा देख लीजिए, रसखान किसकी भक्ति में दिन रात लीन हो गए। तीसरा देख लीजिए, नीति श्रृंगार और प्रेम किसकी कविता के विषय हैं। चौथा देख लीजिए, कक्षा नौ तक शिक्षा प्राप्त करके ही कवि बनने का गौरव किसे प्राप्त है। पांचवा देख लीजिए, पंत की कविता में कौन सा दृष्टिकोण अभिव्यक्त हुआ है। ये पांच आप पांच हो गए आपके पांच ही प्रश्न के। इसके बाद छठवां प्रश्न देख लीजिए, मानसरोवर से कवि का क्या आशा है। इसके अथवा में एक क्वेश्चन है, तत्सम शब्दों की परिभाषा सहित उदाहरण, तत्सम शब्दों की परिभाषा उदाहरण सहित लिखना है, ठीक है। इसके बाद ये सातवां प्रश्न है, दो देखिए आप जो अथवा में क्वेश्चन दिए हुए हैं आपको उनको भी अच्छे से तैयार कर लेना है, क्योंकि आपको पेपर में तो आंसर शीट में तो एक ही करना है, लेकिन आप तैयार दोनों को कर लेना क्योंकि वार्षिक परीक्षा आ रही है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सातवां प्रश्न देख लीजिए, इसके अथवा वाला भी आप तैयार कर लीजिए। इसके बाद आठवां प्रश्न देखिए नेक्स्ट, ये रहा आपका आठवां नौवां प्रश्न, ठीक है। इसको देख लीजिए आप अच्छे से, गिलहरी के घायल बच्चे का उपचार किस प्रकार किया गया, इस अथवा में भी क्वेश्चन है वो भी देख लीजिए। इसके बाद देखिए नेक्स्ट देखिए आठवां ये यहाँ पे उल्टा लग गया है, आप इसको देख लीजिए, वो ये आठवां है, वो आप ऊपर मैंने नौवां बता दिया, ठीक है। तो ये आठवां देख लीजिए, अब्दुल कलाम के स्कूल मित्र कौन थे, बाद में भी क्या बन गए, अथवा में भी है अतिथि अलंकार, अहंकार और अहंकारी के पर्यायवाची लिखिए। इसके बाद दसवां प्रश्न देख लीजिए, नौवां मैंने ऊपर बता दिया। दसवां देखिए, बैल को गधे का छोटा भाई क्यों कहा गया है, बैल को गधे का छोटा भाई क्यों कहा गया है, इसके अथवा में भी एक क्वेश्चन है, इसको भी तैयार कर लेना। इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है हमारा, यात्रा करते समय लेखक और उसके साथियों ने डाकुओं से अपने, देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, आप इसको देख लीजिए, लेकिन ये क्वेश्चन आपको आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, तो इसको आपको अच्छे से तैयार कर लेना, ठीक है। इसके बाद एक और क्वेश्चन है नीचे वाला अथवा वाला, इसको भी आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन है, इसको देखिए, इसको भी आप देख लीजिए, अथवा वाला दोनों ही आपको कर लेना है, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते जाइए या फिर नोट करते जाइए, ठीक है। इसके बाद बारहवीं के बाद तेरहवां क्वेश्चन आ जाता है हमारा। तेरहवां क्वेश्चन है, छायावादी युग के कोई चार कवि एवं उनकी रचनाएं लिखिए। कवि अथवा में क्वेश्चन है, कवि का ब्रज के वन बाग और तालाब को निहारने के पीछे क्या मतलब क्या बच रहा है, वो सब आपको लेना, ठीक है। इसके बाद देखिए चौदहवां देखिए, आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे जीवन को किस प्रकार से, मतलब जो हमारा जीवन है वो किस प्रकार से संवारती है, किस प्रकार से वो आपको करना, ठीक है। इसके बाद चौदहवें के बाद देख लीजिए पंद्रहवां है मुंशी प्रेमचंद। देखिए एक क्वेश्चन है, इनको आप नोट करते जाना है या फिर स्क्रीनशॉट लेते जाना, ठीक है। पंद्रहवां क्वेश्चन रहा, इसके बाद ये सोलहवां क्वेश्चन है, इसको देख लीजिए आप, सोलहवां क्वेश्चन रहा, इसको भी देख लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट है आपका सत्रहवां क्वेश्चन, कोयल की कूक सुनकर कवि की क्या प्रतिक्रिया थी, ये सत्रहवां हो गया। इसके बाद अठारहवां क्वेश्चन, भाव स्पष्ट कीजिए, भाव स्पष्ट करना दो दिए गए हैं आपको, मृदुल वैभव की रखवाली सी कोकिल बोलो तो। दूसरा है हूँ मोट हूँ मोट खींचता लगा पेट पर जुआ खाली करता हूँ ब्रिटिश अकड़ का, ठीक है। तो इन दोनों का आपको भाव स्पष्ट करना है। इसके बाद उन्नीसवां देख लीजिए आप, उन्नीसवां देख लीजिए, उन्नीसवें में है अपठित गद्यांश। तो स्वर जी आपको यहाँ पे अपठित गद्यांश एक दिया हुआ है, इसी अपठित गद्यांश में से आपको ये चीज नीचे जो चार क्वेश्चन दिए गए हैं इनके आंसर देना इसी गद्यांश में से, ठीक है। तो ये आपका उन्नीसवां रहा। इसके बाद बीसवां क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित विषय में से किसी एक विषय पर निबंध लिखें। तो ये आप चार विषय दिए हुए हैं, इनमें से किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। चारों के चारों आप अच्छे से निबंध तैयार कर लेना, वार्षिक परीक्षा में पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो ये सभी जो मैंने आपको क्वेश्चन बताए हैं इस वीडियो में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। इसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो जो आपकी वार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो आप पूरे पेपर को, आप एक एक क्वेश्चन को आप अच्छे से तैयार कर लेना, ताकि जो भी आपको डाउट है, जो भी मतलब आपने पढ़ा है वो उसका पूरा कंक्लूजन निकल के आ जाएगा, है ना। तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लेना, आपने जो कुछ भी पढ़ा है वो उसको अच्छे से रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। इस पेपर को आप अभी से हल कर लीजिए, क्योंकि आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा आ रही है, उनतीस तारीख से होने वाली है, तो उसमें आपकी बहुत हेल्प होने वाली, ठीक है। तो इस वीडियो को देखिए अच्छे से, सभी क्वेश्चन को आप अटेंड कीजिए, सभी को हल कीजिए, वार्षिक परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर आप चैनल को वीडियो अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.